अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे 9th class physics chapter number 1 physical quantity and measurement. Topic हमारे पास है international system of unit 1.3, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहले हमने लेक्चर में डिस्कस किया फिजिकल क्वांटिटी क्या है और there are the two types of physical quantity. तो आज हम जो डिस्कस करने लगे हैं वो है कि international system of unit. तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये है क्या चीज़। तो इंटरनेशनल सतह के ऊपर 11 जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें यही बात डिस्कस की गई कि किसी चीज़ का वेट है उसको किस तरह से तोला जा सकता है, वेट को किस तरह से हम उसकी पैमाइश कर सकते हैं। और दूसरी बात ये की गई कि किसी चीज़ की पैमाइश हम किस तरह से करेंगे। ये जो तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस 11 प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें ये जो सन था 1960 था, यानी 1960 के अंदर 11 प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और पूछा गया what is weight, इसको किस तरह से हम इसको माप सकते हैं, what is length, length को हम किस तरह से पैमाइश में ला सकते हैं। चले हम बोर्ड की तरफ चलते हैं, वहाँ पे हम समझते हैं। और इसके बाद ये करने के बाद फिर पूरी इंटरनेशनल दुनिया के ऊपर यानी तमाम वर्ल्ड के ऊपर इसको बताया गया, इस तरह से आप कर सकते हैं। चलें बोर्ड की तरफ चलते हैं। दी 11 जनरल कॉन्फ्रेंस यानी कि 11 जनरल कॉन्फ्रेंस की गई ऑन the weight, weight के ऊपर एंड the measure यानी पैमाइश के ऊपर, वेट के ऊपर और पैमाइश के ऊपर कितनी कॉन्फ्रेंस की गई, 11। होल्ड ऑन it pairs यानी कि 1960 यानी कि जो सन था जो उसके ऊपर 1960 adopt of the world wide यानी कि पूरी दुनिया में फिर इसको क्या किया गया, शो किया गया सिस्टम ऑफ मेजरमेंट्स यानी कि हम किस तरह से पैमाइश कर सकते हैं किसी चीज़ की, is called international system of unit, इसे कहते हैं इंटरनेशनल सिस्टम यूनिट। यानी कि कॉन्फ्रेंस की गई 1960 के अंदर और वेट के बारे में बात की गई और उसके बाद मेजरमेंट चीज़ों के बारे में बात की गई और फिर उसको छाया किया गया यानी कि पूरी दुनिया के अंदर, that is international system unit. तो there are the, अब इंटरनेशनल सिस्टम को भी देखते हैं। International system of unit commonly referred, जो उसको रेफर्ड किया गया था किसमें, SI के अंदर, यानी कि SI जो है इसके अंदर इसको ये MCQs में आ जाता है, आपसे पूछ सकता है। There are the two Types of international unit, यानी कि there are the two types of international system unit, base unit, इसका भी हम देखेंगे what is base unit, drive unit, what is drive unit, यानी कि हम देखेंगे बेस यूनिट क्या है और ड्राइव यूनिट क्या है, और बेस यूनिट का इंशाल्लाह टेबल भी पढ़ेंगे और ड्राइव यूनिट का है वो भी टेबल पढ़ेंगे। नेक्स्ट बोर्ड की तरफ चलते हैं। हम नेक्स्ट बोर्ड की तरफ आ गए हैं। तो what is the base unit, तो बेस यूनिट के बारे में हम पढ़ते हैं। The unit of the describes basic quantity is called base unit. ऐसा यूनिट जिसको बुनियादी मिकदारों से बयान किया जाए, that is your base unit, यानी कि ऐसा यूनिट जो बेसिक क्वांटिटी से, यानी कि बेसिक क्वांटिटी से बयान किया जाए, that is your base unit. ये डेफिनेशन, और इसको भी SI से जाहिर करते हैं। अब हम देखते हैं टेबल। यहाँ पे मैंने क्वांटिटी लिखी है, यानी कि नेम्स लिखे हैं, और यहाँ पे मैंने सैम्पल्स लिखे हैं, इसको शॉर्ट फॉर्म के अंदर कैसे शो करते हैं। और यहाँ पे फिर मैंने नेम लिखे हैं, यूनिट लिखा है, यूनिट कौन से हैं, और उसके बाद सैम्पल लिखे हैं। आप लोगों ने ये टेबल याद करना है, न्यूमेरिकल के अंदर आपसे पूछ सकता है। तो लेंथ को हम शॉर्ट फॉर्म के अंदर L से जाहिर करते हैं। मैस को शॉर्ट फॉर्म के अंदर आप M से जाहिर करते हैं। टाइम को शॉर्ट फॉर्म के अंदर छोटे टी से जाहिर करते हैं, और टेम्परेचर को हम टी से जाहिर करते हैं, और इलेक्ट्रिक करंट को हम L से जाहिर करते हैं। सेम here, metre को हम M से जाहिर करते हैं, छोटे M से जाहिर करते हैं। इसी तरह से अगर हम देखें सेकंड को छोटे S से जाहिर करते हैं, एम्पेयर को बड़े A से लिखते हैं, और केल्विन को हम K से लिखते हैं बड़े से, मोल को MOL लिखते हैं शॉर्ट फॉर्म के अंदर। नेक्स्ट जो हमारे पास टाइप है international system of unit की, वो है drive unit. The unit use to measure drive quantity are called drive unit. ऐसा यूनिट जो क्या किया जाए, जिसकी पैमाइश की जाए ड्राइव यूनिट से, ऐसा यूनिट जिसकी पैमाइश ड्राइव यूनिट से ही पैमाइश की जाए, यानी कि ऐसा यूनिट इस्तेमाल करके उसकी पैमाइश ड्राइव से की जाए, that is drive unit. यानी कि अगर आप उर्दू में कहना चाहें तो वो यूनिट जिसकी पैमाइश किसके मकूस मिकदारों से की जाए, that is base unit या मकूस यूनिट।
टेबल देखते हैं। तो टेबल मैंने राइट डाउन किया है, सेम here आप देखेंगे स्पीड को हम v से जाहिर करेंगे। किससे? स्पीड एक वेलोसिटी होती है तो इसको v से जाहिर करेंगे। एक्सेलेरेशन को छोटे a से जाहिर करेंगे, फोर्स को F से जाहिर करेंगे, बड़ा F है उससे हम देखेंगे। इसी तरह से प्रेशर को P से लिखेंगे और चार्ज को Q से लिखेंगे, यानी कि Q से जाहिर करेंगे। वॉल्यूम को छोटे V से लिखेंगे। और इसी तरह से अगर देखा जाए मीटर पर सेकंड, ये मैंने पर सेकंड की अलामत लगाई है और इसको मीटर पर सेकंड यानी कि ऊपर माइनस है, इस तरह से लिखेंगे। इसी तरह से अगर देखा जाए तो फिर मीटर सेकंड पर सेकंड, तो इसको क्या है मीटर m और सेकंड पर सेकंड यानी कि इसके ऊपर -2 लिखेंगे। इसी तरह से क्यूबिक मीटर्स किस तरह से लिखेंगे, m, m के ऊपर 3 लगाएंगे, क्यूब आप लिखेंगे। न्यूटन को n से लिखेंगे, अगर पास्कल को देखना है तो PA से लिखेंगे और अगर आपने कूलम को देखना है तो C से लिखेंगे। That is your close lectures, that is very important, the unit of international system, यानी कि इनके यूनिट जो हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डेफिनेशन शॉर्ट क्वेश्चंस के अंदर पूछता है between the unit, derived unit and base unit. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर था। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मुलाकात करेंगे। अब आपसे लेंगे इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।